पड़ती है ना?
खतरा है रे।
अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel life in Oman. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे और खुश होंगे अपनी अपनी लाइफ में।
पड़ती है ना?
तो हम यहाँ पे आए हैं nawab house restaurant जो कि seeb में है। एक दरअसल यहाँ पर जो है ये लोग फेस्टिवल सेलिब्रेट कर रहे थे। Welcome करने पे यहाँ पे ढोल नगाड़े जो है बज रहे थे। और यहाँ का मैं आपको क्विक छोटा सा टूर देती हूँ। खाना यहाँ का बहुत ही मस्त था, अच्छा था, रेट भी पॉकेट फ्रेंडली था, आप ट्राई कर सकते हैं। ये रहा उसका मेन्यू, ये अंदर का है, आप चाहे तो अंदर भी बैठ सकते हैं एसी में या फिर आप बाहर भी बैठ सकते हैं। जैसे कि अभी गर्मी चल रही है तो I prefer कि अंदर ही बैठा जाए, बट हम जब गए थे वहाँ तभी इतनी गर्मी स्टार्ट नहीं हुई थी। तो ये अंदर का व्यू है। और यहाँ पे जो ऑप्शंस रखे हुए, आप हम लोगों ने भी ऐसे ही किया था कि आप बिरयानी जो है उसका राइस, क्योंकि यहाँ पे मंदी ऐसे ही चलता है गाइस, आप राइस जो है वो चुन सकते हो कि आपके पसंद के हिसाब से।
भगा दिए। Over acting, over acting.
तो यहाँ हमारा ऑर्डर आ गया है, हमने मंगाया था मटन मंदी, ये है चिकन सीख कबाब कढ़ाई जो है हमने ऑर्डर किया था, साथ में पुलाव। टेस्टी था खाना, लेकिन वन पर्सन सर्विंग थी। और फिर ये है उसका बाहर का नज़ारा जहाँ हम बैठे हुए थे। ये हमारी टेबल क्लीन हो रही है।
2,000 years later.
सो ये है दोस्तों अगला इवेंट जहाँ पर हम गए थे। ये है जो मार्केट, सॉरी मार्केट कह रही, जो Exibition लगता है यहाँ पे तरह तरह के लोग अपना जो है ये लगाते हैं, क्या कहते हैं उसे, स्टॉल लगाते हैं। तो इस बार ये जो स्टॉल लगा था ये Souq al madina में लगा था। ये सेकेंड टाइम है यहाँ पर लग रहा है, लेकिन हम जो है लास्ट टाइम नहीं आए थे, बट इस बार हम आए थे। तो यहाँ पे कुछ बच्चों के लिए भी प्ले फुल इवेंट रखा हुआ था और यहाँ बच्चों के लिए खेलने के लिए एरिया भी था जहाँ पर वो थोड़ा सा प्ले कर सकते थे, टॉयज़ वगैरह सब रखा था। डेकोरेशन बहुत अच्छा था और काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे जो है स्टॉल्स के साथ साथ मतलब बाय एंड प्ले का दोनों का कंसेप्ट यहाँ पे था। हाँ, ये स्टॉल्स थोड़े से गाइस कॉस्टली होता है, ऐसा नहीं कि Exibition है तो हर चीज़ सस्ती सस्ती होती है। बट यहाँ पे जो है ये muscat गैराज का सेल है जिसमें हमेशा ये बहुत सारे आइटम जैसे कि लेस आपको देखने के लिए मिलेंगे। मैंने भी यहाँ से कुछ लेसेस थे जो मैंने ख़रीदे थे और साथ में ये बुरखा रखते। अब ये स्टॉल में अपने और भी चीज़ इन्होंने ऐड ऑन किया है। तो अभी नेक्स्ट जो है सेल आज से स्टार्ट हो रहा है जो कि है लुलु रूवी में। तो अगर आपको भी ये सेल में Exibition में जाना है तो आप भी आज जा सकते हैं। शाम पाँच बजे से दस बजे तक रहेगा। सो Exibition वहाँ पे कुछ तीन दिन के लिए है, जो थर्टी से स्टार्ट होगा thirty of May then thirty first and first June. ये रहा इनका बुरके का कॉर्नर। यहाँ पे इन्होंने कुछ स्कार्फ्स वगैरह भी रखे थे, फिर अदर एक्सेसरीज भी होती है, बच्चों के लिए भी कुछ आइटम्स होते हैं। तो ये जो muscat गैराज का स्टॉल होता है वो थोड़ा ज़्यादा बड़ा होता है, इसमें आपको वैरायटी देखने मिलती है। और ये बहुत क्यूट क्यूट से हैंडमेड चीज़ें यहाँ पे टॉयज़ रखी हुई थी, जो देखने में तो काफ़ी खूबसूरत थी, बट इसको हम एज अ डेकोरेशन के लिए अपने घर में लगा नहीं सकते। और ऐसे ही सब लोग अपने अपना जो भी स्टॉल है वो लगाते हैं। ये वो प्ले एरिया है जो मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे हमारे जो डायनासोर है वो डायनासोर्स के साथ खेल रहे हैं। तो काफ़ी इंजॉय किया, बच्चे के लिए अच्छा था। पे करो और आप खेलो। वन टाइम पेमेंट में सारे टॉयज़ के मज़े एक साथ ले लो। कुछ गेम्स भी यहाँ पर थे और कुछ टॉयज़ भी ऐसे जो आप देख सकते हो वहाँ पे रखा हुआ है, गोरिल्ला, डायनासोर, बड़ी बड़ी कार्स भी थी और ये फुटप्रिंट और हैंड प्रिंट के साथ भी खेल सकते थे। साथ ही में ये जो स्टॉल लगा था यहाँ पे समझ में नहीं आया हमें, ये सेकेंड हैंड लगा था कि फर्स्ट हैंड लगा था। तो ये जो है कंप्लीट ग्राउंड पे लगा हुआ था जो स्टॉल्स, और ये इसके बाहर का Souq al madina का व्यू है। बहुत खूबसूरत था एक हिसाब से। ये भी हाई फाई पोश इलाका था।
हाँ नीचे से डालो।
और यहाँ पे हम जो है अपना जो ख़रीदना था वो ख़रीद लिए और उसके बाद घर के लिए निकल पड़े। ये है इसका नाम Souq al madina. सोक का मतलब होता है गाइस मार्केट। अरबिक में यहाँ पे मार्केट को सोक कहा जाता है। सोक वो वाला सोक नहीं जिसमें गम हो। और ये फ्रंट एंट्रेंस था, हम लोगों ने एक्चुअली बैक से एंट्री किया था।
The next morning.
so Friends, हम एक और इवेंट जो है के लिए जा रहे थे, इवेंट यानी कि एक और सेल के लिए जा रहे थे, और हम वहाँ गए भी, लेकिन हमने वहाँ का वीडियो रिकॉर्ड नहीं किया because जैसा उन्होंने पैम्पलेट बनाया हुआ था गैराज सेल का, वैसा वो गैराज सेल नहीं था। वो एक एक्चुअली एक विला था जिसमें लोग रहते थे और वो अपने ही सामान का जो है वो लोग ने सेल लगाया हुआ था, यानी कि वो यूज्ड आइटम का सेल था। तो हमने वहाँ से कुछ ख़रीदा नहीं। और अब उसके बाद हम जो गए थे qantab beach, क्योंकि वो कंताब में था और qantab beach नज़दीक था, बट वहाँ पे जो है पानी काफ़ी ऊपर तक था और वो बीच बंद था। तो हम चले गए, तो हम चले गए दूसरे बीच, because हमारे साथ एक बीच लवर है और वो जो है अपने किला बनाने के लिए कहीं पर भी जा सकते हैं। तो इसी के लिए हम आए हैं एक नए बीच, या हम फर्स्ट टाइम आ रहे थे। इस बीच का नाम है albustan beach और ये बुस्तान पैलेस के नाम पर है ये बीच। तो ये रहा वो खूबसूरत सा बीच का नज़ारा। वैसे तो ओमान के सारे ही बीच काफ़ी खूबसूरत है गाइस, because यहाँ पे जो पानी है वो बिल्कुल साफ़ और क्रिस्टल क्लियर ब्लू होता है, जो कि देखने के लिए काफ़ी अच्छा लगता है। और ये यहाँ के आसपास के पत्थरों के हिसाब से ये बैंड स्टैंड बीच वाली थोड़ी सी वाइब दे रहा था।
और ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे छोटे छोटे बच्चे भी बड़े बड़े बच्चे भी खेल रहे थे। ये पानी का थोड़ा सा छोटा सा ऐसा न किनारा था जहाँ पे पानी काफ़ी अच्छा स्विमिंग पूल के जैसे जमा हुआ था, तो बच्चे उसी में खेल रहे थे। और ये मैं आपको दिखा रही हूँ, ये है बुस्तान पैलेस, जो अब बुस्तान होटल के नाम से जाना जाता है। तो बस हम अपने बीच पे आ गए थे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमारे साथ एक बीच लवर है जो बीच पे किला बनाने के लिए, किला फ़तेह करने के लिए जाना चाहते हैं। तो बस देख रहे हैं ना, यहाँ पे चश्मा वश्मा लगा के, और फुल गर्मी भी लग रही है, धूप भी लग रहा है, लेकिन किला भी हमें ज़रूर बनाना है। तो बस इनका किला बनाने तक हम यहाँ पे वेट करेंगे और उसके बाद हम चले जाएंगे, क्योंकि गर्मी है इस धूप में। oman का धूप धूप होता है, आप एक अंडा रखो, वो अंडा बिना पानी के उबल जाएगा, ऑमलेट फ्राई हो जाएगा। पानी इतना गर्म कि पानी को गर्म करने की कोई ज़रूरत नहीं। सो बस हैट्स ऑफ टू पीपल जो यहाँ पे रहते हैं, क्योंकि oman की दो ही मौसम है, एक गर्मी और एक ठंडी।
A few moments later.
Beach पर किला बनाने के बाद हम मतरा की तरफ जाने लगे और ये बीच में जो एक जगह पड़ी जिसका नाम है अल मरीना, और ये यहाँ पे अल मरीना का जो है आपको व्यू पॉइंट दिख रहा है। यहाँ पे सारे बहुत सारे बोट्स वगैरह होती है और ये पूरा अच्छे से बनाया हुआ है कि पब्लिक यहाँ पे बैठ सके और नज़ारे का मज़ा ले सके।
One hour later.
तो मतरा होते हुए वहाँ पे जूस और स्नैक्स लेके हम riyam park आ गए थे। और riyam park बहुत बड़ा है, पार्क है यहाँ पर, और जो बच्चों के लिए और बड़ों के लिए सबके लिए अच्छा है। जिसको वॉक करने आना है वो भी यहाँ पे आ सकता है। अलग-अलग तरीके का यहाँ पे जो है खेलने के लिए भी बनाया हुआ है। तो ये था गाइस हमारा आज का वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।